तू यड़ देखो हमारे Free Fire का एतिहास गवा रहा है कि जिस चीज ने प्लेयरों को सबस्यादा सुक दिया है उसी चीज ने सबस्यादा रुलाया भी है अब चाहे वो हमारे Skyler की HP देने वाली एबिलिटी हो या फिर क्रोनों की आरपार मारने वाली एबिलिटी और अभी के टाइम पे भाई Free Fire वालों के रेडार पे UMP गन भी चड़ चुकी है और अभी यह इसका भी काम तमाम करके मानेंगे मतलब यार अबडेट आने पे तो UMP की पावर को घटाते ही घटाते हैं लेकिन मुझे तो लगता है कि शायदे भाई रोज रात को दो वज़े बैटके भी चुपके से इसकी थोड़ी थोड़ी पावर को घटाते रहते हैं लेकिन वही है कि फ्रीफार वाले किसी चीज़ को कम करते हैं तो कहीं से किसी चीज़ को बढ़ा भी देते हैं ताकि गेम का मचा बराबर बना रहे और इसलिए आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि UMP की पावर कम होने के बावजूद भी आप लोग उससे काफी तगड़े तगड़े हैचोट कैसे मार सकते हो एकदम रेड रेड और ट्रस्ट में गाईज ये वाला वीडियो मैंने बहुत मस बना आप लोग एक दिन में कम्प्लीट करा सकते हो लेकिन एक साल में भी कम्प्लीट नहीं कराता कोई और जो लोग नए आ रहे हैं वो फटाफट से सब्सक्राइब भी कर लो चलते हैं अपन वीडियो को शुरू करते हैं तो देखो को इस UMP के हैडशो ट्रिक बताने से पहले मैं आपको एक बहुत मस्चीर बताता हूँ जो कि आपको UMP चलाते समय सबसे ज़्यादा काम आने वाली है तो आप लोग सबसे पहले इधर देखो कि अभी मैं आ चुका हूँ ट्रेनिंग राउंड में और मेरे हाथ में है UMP और मैंने UMP की Art of War वाली गनी स्किन को लगा रखा है जो कि Free Fire वालों ने सबको एक्दम Free में दी थी तो अब आप लोग यहाँ पे देखना एक ज़ादू तो मैं सबसे पहले ना इस सामने खड़े बॉट को एक Headshot मारता हूँ तो आप लोग सिंपली देख सकते हो कि भाई 143 का डैमेज आ रहा है और मैं जितने भी Headshot इसको मार रहा हूँ सब का डैमेज 143 ही आ रहा है तो कौन सा तीर मारा है लेकिन अब यहाँ पे यूज करूँगा मैं अपना जादू तो आप लोग सिंपली देख सकते हो कि मेरे हाथ में अभी भी UMP ही है और मैंने उसकी Art of War वाली गनिस की नहीं लगा रखी है तो अब मैं इसको Headshot मारता हूँ तो आप लोग सिंपली देख सकते हो कि कितने का डैमेज आ रहा है भाई 241 का डैमेज आ रहा है और पहले आ रहा था 143 का मतलब 98 का डैमेज भाई मजे मजे में बढ़ गया लेकिन यह वाली ट्रिक ना मैं आपको बता नहीं सकता है क्योंकि यार बचपन में आपने वह वाली कहवत तो सुनी यह होगी कि Magician अपनी ट्रिक्स कभी नहीं बताते तो देखो guys मैं आपको simply बताता हूँ कि मैंने ऐसा कैसे किया है मतलब भाई डैरेक्टर 98 का ही डैमेज बढ़ा दिया एक बुलिट का है ना 10-12 का अगर मैं डैमेज बढ़ाता तो तो कोई बात भी थी लेकिन यार 98 का डैमेज तो भाई माईने रखता है तो आपको इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है बस आपको ये जीच करने के लिए simply दो करेक्टर की जुरत पड़ेगी एक है वुल्फरा और दूसरा है निकिता तो आपको इन दोना करेक्टर को लगा लेना है और फिर ट्रेनिंग ग्राउन में आके चेक करना है और जब आप लोग ऐसे ही आके चेक करोगे तब भी आपका डेमेज नहीं बढ़ेगा क्योंकि इसकी कुछ कंडिशन्स हैं तो वुल्फरा की कंडिशन्स ये है कि जब आप लोग इसको लगाके तीन किल करोगे और उसके बाद जब किसी को हैडशोट मारोगे तो जिस भी गन से हैडशोट मारोगे उसका डेमेज सामने वाले के हैड़ पे 30% बढ़के लगेगा तो अब मैंना 3-4 किल कर देता हूँ और आपको चेक करके दिखाता हूँ तो आप लोग सिंपली इदर देख सकते हो कि नॉर्मल जो हैड़ पे डेमेज लगता है वो 143 का लगता है लेकिन अब बढ़के लग रहा है 143 से लेकिन भाई अभी भी 241 का डेमेज नहीं लग रहा है और अगर आपको अब 241 का डेमेज ची है तो आपको अपने दूसरे करेक्टर की अबिलिटी यूज करनी पड़ेगी जिसका नाम है निकिता तो निकिता की अबिलिटी यह है कि इससे भाई आपकी जो गन की लाष्ट की 15 बुलिट का डेमेज होगा वो 30% बढ़के लगेगा सामने वालों को मतलब जैसे अभी मेरी यूएमप में सिर्फ 15 बुलिट्स बचेंगी तो उनका डेमेज भाई 30% और बढ़ जाएगा तो अब आप लोग देख सकते हो कि अब जो डेमेज है वो और जादा बढ़ चुका है और बढ़के 241 हो गया है तो आप लोग भी सिंप्ली वुल्फरा और निकिता की अबिलिटी का यूज करके पक्का देखना तो देखो गाईज अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग UMP से एकदम Red Red Headshot कैसे मार सकते हो तो उसके लिए जो सबसे Best Trick है न अभी के टाइम की वो है Joystick Trick तो भाई अभी से कम से कम ऐसा मानलो कि 4-5 मेने पहले तक जब हम Joystick को पकड़ के Fire करते थे तो हमारी गोलियां बहुत जादा Require हो जाती थी और सारे Headshot पीछे वाली दिवार पे लगते थे लेकिन Free Fire वालों ने UMP में Changes कर करके कर करके ऐसा कर दिया है कि अब जब हम Joystick को पकड़ के Fire करते हैं तब काफी तकड़े Headshot लगते हैं और इसलिए ये जो Joystick पकड़ के Fire करना है ये अभी के टाइम पे भाई ट्रेंडिंग में चल रहा है लेकिन इस चीज को भी अगर आप गलट टेकनिक के साथ यूज करोगे तो फिर तो भाई इसको पकड़ के भी Headshot निमार पाऊगे तो आपको सिंपली इस Joystick ट्रिक में एक एकदम सही टाइमिंग के साथ करने से आपको भाई एकदम रेटर नंबर Headshot देखने को मिलेंगे और इस चीज का अभी के टाइम पे भाई काफी तगड़े तगड़े प्लेयर यूज कर रहे हैं जैसे कि आप लोग स्मूद ट्रिफल 4 का भी Example लें सकते हो और सबसे बड़ को अब बताने वाला हूं जिसका नाम है Stability तो देखो आप लोग बहुत टाइम से सुनते आ रहे होगे और आपने काफी बार सुना होगा कि जो लोग PC में केलते हैं उनके जादा अच्छे Headshot लगते हैं और वो जादा accurate Headshot मार पाते हैं तो भाई ये बात ना एकदम 100% सच है कि PC में मुबाइल के मुकाबले बहुत जादा और बहुत जल्दी Headshot लगते हैं और ऐसा होने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीजन है जिसका नाम है Stability मतलब PC में हमें Headshot मारने के लिए Simply अपने माउस में क्लिक करना होता है और अपने हाथ से अपने माउस को ऊपर की साइट ड् Headshot ही लगती हैं लेकिन मुबाइल में क्या होता है कि हमें एक ही अंगूटे से ड्रैक करना होता है और अगर हमें दिखी भी जाता है कि हाँ भाई Headshot लग गया है तब भी हम लगातर Headshot ही मार पाते क्यूंकि हमारे जो अंगूटा है वो थोड़ा थोड़ा Fire Button को हिला दे रहा होता है जिससे कि भाई लगातर Headshot मारने के लिए जो Stability चाहिए वो मेंटेन नहीं हो पाती और हमने अपने फोन को भी अपने दोनों हातों से पकड़ा होता है और पूरा का पूरा फोन भी थोड़ा-थोड़ा हिल रहा होता है जिससे कि हम ना चाते हुए भी अपने Drag की Stability क बेकार कर देते हैं तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपको हमेशा Mobile में Drag करते टाइम हमेशा कम से कम Fire Button को हिलाना है मतलब जब आप लोगों ने अपने Fire Button को खीच के ऊपर की Side कर दिया है ना तो आप लोगों को उस टाइम पे अपने अंगूटे को जादा इदर उदर जी लाना है उस टेम पे आप लोगों को अपने अंगूटे को Stable रखना है और Stable करने के लिए जो सबसे बेस्ट चीजा आप लोग त Imper altogether करते हो ना वह ये कि आप के टाइम पे UMP से यादा हैडशोट ना MP5 से लग रहे हैं और MP5 से भाई लगाता हैडशोट भी लग रहे हैं तो इसलिए अगर आप लोग MP5 का यूज करोगे ना UMP को छोड़ कर तो भी आप लोग को भाई काफी अच्छे हैडशोट देखने को मिलेंगे और गैस अगर आप 20 के लाइक का एम रखाया ना वो यार आप लोग कंप्लीट करा देना और सब्सक्राइब भी कर लेना याद से मिलता हूं मैं आपसे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई